दोस्तों नमस्कार T20 किर्केट का एक ऐसा फॉर्मेट है जहां ग्यंदवाजों की भरपूर पिटाई होती है और पिटाई इतनी होती है कि पता ही नहीं चलता है कि कब ग्यंदवाजों की एकोनोमी आठ, दस, बारा, पंद्र हो जाती है और दोस्तों, खास करके, जादा भरपूर पिटाई तो तब होती है जब पावर पले चल रहा होता है जी हाँ दोस्तों, पावर पले में जादा तर फिल्डर्स घ्ज़ के घेरे के अंदर होते हैं जिससे बल्लेबाजों को खूप ज़ादा मौका मिल जाता है पिटाई करने का। लेकिन दोस्तों आपको यह जानकर बहुती आश्चर्ज होगा कि कुछ गेंदबाज ऐसे हैं जो T20 में भी कापी कंजूसी से गेंदबाजी करते हैं। दोस्तों हम बात करेंगे T20 किर्केट में पावर पले में सबसे ज़्यादा डॉट बॉल फेकने वाले गेंदबाजों के बारे में। दोस्तों T20 किर्केट के पावर प्ले में सबसे ज़्यादा डॉट बॉल फेकने का रिकॉर्ड भुबनेश्वर कुमार के नाम है जो कि भारत के हरफन मौला तेज गेंदवाज हैं उन्होंने अब तक पावर प्ले में 502 डॉट गेंदे की हैं और इसके साथ ही वो नम्मर वन पर बने हुए हैं दोस्तों भुबनेश्वर के बाद आते हैं वेस्टेंडी के सैमॉल बद्री वो दूसरे नमर पर हैं उन्होंने अभी तक 383 डॉट गेंदे फेकी हैं पावर प्ले में दोस्तों बात करें तीसरी गेंदवाज की जो इस केटेगरी में तीसरे नमर पर आत दोस्तों पावर प्ले में सबसे ज़्यादा डॉट बॉल फेकने के मामले में चोथे नमर पर आते हैं अस्टेलिया के हरफन मौला तेज गेंदवाज मिचिल एस्टाक जो की चोथे नमर पर कायम है उन्होंने अभी तक 354 डॉट गेंदे करी हैं पावर प्ले में दोस्तों इन सारी गेंदवाजों में से आपका फेवर इक देडवाज कौण सा है कौन्ट बॉक्स में जरू लिखिएगा साथ में कौन से गेंदवाज की गेंदवाजी आपको ज़्यादा परभावित करती है वह भी कौन्ट बॉक्स तो दोस्तों या इनफरमेसान आपको कैसी लग ये भी कॉमेंट मों जरू लिखिएगा चैनल पे नए है तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो को लाइक करना बिलकुल इनत बुलिएगा तो दोस्तों मिलता हूं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद